नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, वेलकम, सुस्वागतम है आप सभी छात्रों का संस्कृत गद्यांश की इस प्यारी सी क्लास में। जैसा कि मैंने वादा किया था कि पेपर के समय पर मैं रोज आपके साथ में संस्कृत का एक गद्यांश और उसकी पेडागॉजी को डिस्कस करूंगा, तो उसी के वचनबद्ध होते हुए मैं आपके साथ में संस्कृत की पेडागॉजी और संस्कृत का गद्यांश मैंने शेयर करना शुरू किया है और टिल एग्जाम तक ये ऐसे ही चलता रहेगा। आगे जब किसी टेट का एग्जाम आएगा तो मैं संस्कृत की जो ग्रामर है वो भी आपके साथ में डिस्कस करूंगा। तो सुनते रहिए, मेरे साथ बने रहिए इस सेशन में। मैं हूं आपका अपना शशांक तिवारी। आप देख रहे हैं मेरे यानी शशांक सर के साथ में संस्कृत गद्यांश की ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास, जो कि आपके आने वाले आगामी एग्जाम में आपकी बहुत ही मदद करेगी और ऐसी मददगार साबित होगी कि आप किसी भी गद्यांश को पढ़ने में, समझने में समर्थ हो सकेंगे। मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि इतने समय में आपको परफेक्ट बना देंगे, हाँ, लेकिन इतना जरूर बना देंगे कि कम से कम आप जब पेपर को देखें तो आपको ये जरूर समझ में आए कि ये पेपर कोई कोई बहुत विशेष पेपर नहीं है, इसको मैंने जाना समझा हुआ है और गद्यांश कैसे पढ़ते हैं, कैसे समझते हैं, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर जरूर कर पाएंगे। यानी अगर ओवरऑल मैं कहने की कोशिश करूँ तो आप अपने नंबर को जरूर गेन करेंगे। आपने जो लक्ष्य बनाया है उसको आपको गेन करने में हम आपकी पूरी सहायता करेंगे, पूरी आपकी मदद करेंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ में आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं मैं डिफाइनिंग तरीके से पढ़ाता हूं, तो आप सभी बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत ही ध्यान देंगे। आज फिर से एक पैसेज आपके सामने लेकर के आया हूं। इस पैसेज के चारों खाने आज फिर हमको मिलकर, मुझे और आपको मिलकर चित करने हैं। सारे के सारे क्वेश्चन सही करते हुए आगे की तरफ हमको बढ़ना है। तो इसी के साथ में हम शुरू करेंगे आज की क्लास को। जितने भी नए भाई बंधु जुड़े हैं उनका बहुत तहे दिल से स्वागत है, बहुत ही अभिनंदन है। आप सभी के सभी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जो भी हमारे पुराने जितने भी स्टूडेंट हैं वो तो शेयर सब्सक्राइब और लाइक तो करते ही हैं, सपोर्ट तो करते ही हैं, बिना उनके सपोर्ट के तो यहाँ तक संभव नहीं था, तो वो तो करते ही करते हैं। साथ के साथ जो भी नए लोग हैं उनका भी बहुत ही स्वागत है, अभिनंदन है, वंदन है। शुरू करेंगे इस क्लास को। आप देख रहे हैं जैसा कि स्क्रीन पर यह CTET 2022-23 के लिए ये क्लास कंडक्ट की जा रही है, जो कि मेरे द्वारा की जाएगी, जो कि मेरे द्वारा कंडक्ट की जाएगी। तो आप सभी इसको समझते रहेंगे। 2022-23 के लिए है ये संस्कृत गद्यांश की ये क्लास है। संस्कृत गद्यांश आप पढ़ेंगे मेरे साथ यानी शशांक तिवारी के साथ में। मैं आप सभी को इसी क्लास में और बता दूं, हालांकि मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि जो यहाँ पर केबीएस है, केबीएस की अगर कोई भी पेडागॉजी कोई भी बच्चा पढ़ना चाहता है तो उसके लिए कोर्स हमारे पास में अवेलेबल है। मैं खुद उस कोर्स को डील करूंगा, उसके बारे में एक विस्तृत चर्चा हम जरूर करेंगे।
ये सारे के सारे मीडिया हैंडल्स हैं सो अपने Dear learner चैनल के, तो यहाँ पर आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आप जुड़ करके पीडीएफ पा सकते हैं, क्विज पा सकते हैं, सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर कंडक्ट होती हैं। अब जैसा कि आप मुख्य तौर पर पहुंच चुके हैं, जो हम आप ये आज और आप और मैं यहाँ पर जमा हुए हैं चर्चा करने के लिए, आप देख रहे हैं अधोलिखित गद्यांश पठित्वा, अधोलिखित गद्यांश को पढ़ करके तदाधारित प्रश्नानाम, उस पर आधारित, तदा का मतलब उस पर या उस पर आधारित प्रश्नानाम प्रश्नों के विकल्प मोत्तरेषु यानी विकल्पों में से एक को चुनकर उचितम उत्तरम चित्वा लिखत, उचित उत्तर को लिखिए। ऐसी बात कही गई है, ऐसी बात बताई गई है। बहुत ही ध्यान से, जैसे कि कल का मैंने आपको पैसेज पढ़ाया था, एक एक बात आपको क्लियर हुई थी, ऐसा आज का भी पैसेज मैं आपको पढ़ाऊंगा, एक एक बात आपके सामने यहाँ पर मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही मन से पढ़िएगा। थोड़ा सा हम थिकनेस को कम कर देते हैं अपने पेन की, ताकि उसमें ज़्यादा गंदगी ना फैले। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि लिखा हुआ है, एक कृष्णदेव राय थे। आपने तेनाली रामा की कहानी बहुत सुनी होगी, बच्चे बड़ा पसंद करते हैं, बहुत सीरियल देखा जाता है। दो बुद्धिमान व्यक्तियों की बात हमारा इतिहास करता है। एक हमारे तेनाली रामा है और दूसरे हमारे कौन हैं, आप कहेंगे बीरबल हैं। तेनाली रामा जो था वो कृष्णदेव राय के दरबार में कभी मतलब एक बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति के तौर पर, बहुत ही हाजिर जवाब के तौर पर थे, और जो हमारे बीरबल थे वो अकबर के दरबार पर बहुत ही हाजिर जवाब के तौर पर थे। ठीक है, दोनों जो जवाब देने में बहुत ही माहिर थे। इन्हीं के बारे में ये एक गद्यांश है, इसको पढ़ेंगे और समझेंगे। देखो लिखा हुआ है, और याद रखिए कि ये जो गद्यांश मैं आपको पढ़ाता लिखाता हूँ कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर पेपर के ही हैं, तो आपको प्रीवियस ईयर पढ़ने की बहुत ज़्यादा चिंता नहीं करनी। देखो लिखा हुआ है, कृष्णदेव राया नृपा आसीत। कृष्णदेव नाम का एक राजा था, कृष्णदेव, कृष्णदेव राया मतलब कृष्णदेव नृपा माने राजा, आसीत माने था। तो कृष्णदेव एक राजा था। तस्य उसके मंत्री तेनाली राम, उसका मंत्री क्या था, तेनाली राम। बुद्धिमान व्युत्पन्न मति चा आसीत, उसका जो मंत्री था तेनालीराम वह बुद्धिमान था। और व्युत्पन्न मति का मतलब होता है, व्युत्पन्न मति ऐसा व्यक्ति होता है जो आप कोई भी बात कहें उसका एट the random तुरंत जवाब दे दे, तुरंत का तुरंत उसका जवाब देने की जो क्षमता, मतलब बिना बहुत देर सोचे नहीं, जिसको आप कहते हो टाइमिंग बहुत तगड़ी हो जवाब देने की। तो व्युत्पन्न मति का मतलब होता है तुरंत मति में उत्पन्न हो और तुरंत ही बोल दे, उसे कहते हैं व्युत्पन्न मति। तो उसका मंत्री तेनालीराम बुद्धिमान एवं व्युत्पन्न मति, चा का मतलब होता है और, तो बुद्धिमान और व्युत्पन्न मति समझ गए ना, तुरंत जवाब देने वाला, हाजिर जवाब, चा आसीत मतलब था।
एकदा माने एक बार, नृपा माने राजा ने, सर्वान प्रमुखान अधिकारिणः आहूतवान। एक बार ने अपने सभी अधिकारियों को, प्रमुखान माने प्रमुख अधिकारियों को, आहूतवान माने बुलाया। एक बार राजा ने सभी प्रमुख अधिकारियों को बुलाया। प्रमुख अधिकारी में कौन होंगे? आप कहोगे वित्त मंत्री होंगे, तब चलते होंगे, अच्छा मंत्री तब भी चलते थे। तो इसी इन्हीं प्रकार के मंत्रियों को आहूतवान माने बुलाया। तेभ्या चा पंचाशत, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना, इससे प्रश्न जरूर बनेगा, नीचे प्रश्न में आपको मिलेगा। तेभ्या माने उन सभी को, चा उन सभी को, पंचाशत स्वर्ण मुद्रा दत्तवान, यानी उन सभी को पंचाशत माने पंचाशत माने पचास, क्या पचास, तो उन सभी को बुलाया। और चा यहाँ पर जैसे और यहाँ पर कहना है तो चा बाद में लगता है, और उन सबको पंचाशत माने पचास स्वर्ण मुद्रा माने सोने सोने की मोहरें दत्तवान माने देता है या दी। उन सभी को बुलाया, और किसको बुलाया? तो प्रमुख अधिकारी, प्रमुख अधिकारियों को बुलाया और उन सभी को पचास क्या दी? तो आप कहोगे स्वर्ण मुद्राएं दी। कितनी? पंचाशत माने पचास। तद, उसके बाद में तद प्राप्त, उसको उसको देने के बाद या उसको पाने के बाद में, उसको प्राप्त माने पाने के बाद में, ते सर्वे अधिकारिणा प्रसन्ना भवन्ति, वे सभी अधिकारी प्रसन्न हो गए। अभवन माने हो गए, पास्ट टेंस है। तद प्राप्य माने उसे पाकर, किसे पाकर? तो आप कहोगे मोहरों को पाकर। ते माने वे, सर्वे माने सभी, अधिकारिणा प्रसन्ना अभवन माने प्रसन्न हो गए। आप जानते हो अधिकारी पैसा पाकर बड़ा प्रसन्न होता है। अधुना राजा घोषणा कृतवान, अब अधुना माने अब, देने के बाद में, अब राजा घोषणा कृतवान माने राजा ने घोषणा की, पहले दे दी, सब प्रसन्न हो गए, अब घोषणा की। एतेन धनेन स्व अभीष्टम वस्तूनि क्रेतव्यानि पर वचम ततः। देखो यहां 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 तक पहले पढ़ो। कहा कि एतेन धनेन माने इस धन को, स्व अभीष्टम माने अपनी इच्छा के अनुसार, वस्तूनि माने वस्तु को, क्रेतयानि माने खरीद लीजिए। इस धन से अपनी इच्छा की अपनी इच्छा की वस्तु को खरीद लो, मतलब जो तुमको खरीदना है वो खरीदो। पर परम चा परंतु ततः इसके पूर्व, ततः माने इसके पूर्व माने पहले, परंतु इसके पूर्व मम, यहां पर हलंत होना चाहिए, मम मुख दर्शनम अनिवार्यम अस्ति। लेकिन उसके पहले, मतलब खरीद तो लो, लेकिन खरीदने के पहले क्या करना है? मम मुख दर्शनम, मेरे मुख का दर्शन या मेरे चेहरे को देखना, दर्शन अनिवार्यम अस्ति, अनिवार्य है। माने तुमको हमने पचास रुपए दिए हैं, पचास सोने की जो मुद्राएं दी हैं, एतेन धनेन, इस धन से स्व अभिष्टम, स्व माने अपना, अपनी इच्छा से वस्तुओं को खरीद लो, पर, परंतु खर्चा करने के पहले, परंतु व्यय च, परंतु व्यय च, ऐसे लिखा है व्यय च, परंतु खर्चा करने के पहले, तथा पूर्व उसके पहले, मम मुखम दर्शनम अनिवार्यम अस्ति, मेरा मुख देखना या मेरा दर्शन करना आवश्यक है। एक शर्त रख दी कि खर्चा तो कर सकते हो, जो चाहो वो खरीदो, लेकिन खरीदने के पहले जब इसको खर्चा कर रहे हो ना, मेरा मुख जरूर देखना, नहीं तो खर्चा नहीं कर पाओगे। ठीक है। अन्य अन्य द्विहु माने होता है दूसरे दिन या अन्य दिन, अन्य द्विहु माने दूसरे दिन या अन्य दिन। ते आपणम माने बाजार, गतवा गतवंता माने चले गए, वे सभी कहाँ पहुंच गए, बाजार पहुंच गए। अन्य द्विहु माने क्या हो गया, तो आप कहोगे ये हुआ दूसरे दिन। अन्य उद्यु माने दूसरे दिन, ते आपणम गतवंता वे बाजार चले गए। परम चा तत्र किमपि के क्रेतुम न शक्तवंतः, परम च उसके बावजूद, तत्र माने वहां, किमपि माने कोई, क्रेतुम माने खरीद, ना शक्तवंता माने तब भी उसके बावजूद कोई भी कुछ खरीद नहीं सका। यतः आपड़े राजा मुखम दर्शनम कथम भवेत। भाई खरीदने के पहले राजा ने क्या कहा था कि खरीदोगे तो, लेकिन उसके पहले मेरा दर्शन करना पड़ेगा। अब बताओ राजा बाजार में कहाँ रखा है, भाई राजा तो अपने राजमहल में रहेगा। तो यतः आपड़े, बताइए कैसे, आपड़े माने बाजार में, राजा मुखम दर्शनम कथम भवेत, बताइए राजा के मुख का दर्शन कैसे हो, इसलिए कोई भी कुछ खरीद नहीं सका। ते निराशा प्राप्तवंतः, उनके हाथ निराशा लगी या उनको निराशा प्राप्त हुई। वस्तूनि अक्रीत्वा, अक्रीत्वा माने बिना खरीदे हुए, तो वस्तुओं को बिना खरीदे हुए, एव ही बिना खरीदे हुए ही, एव माने ही, स्वग्रहणानि आगतवंतः अपने अपने, स्व माने अपने, ग्रहणानि माने घर को, आगतवंता माने आ गए। अब वहां पर राजा का चेहरा रखा नहीं तो किसके दर्शन करोगे, तो बिना कुछ करे अपने घर को वापस आ गए। जितने भी लोग आप लोग देख रहे हो, आप अगर रोज इन इस क्लास को देखोगे तो मेरी ये गारंटी है कि पेपर तक जाते जाते आपको इतना दिमाग जरूर बन जाएगा कि भैया इसको पढ़ते कैसे, कम से कम 90% आइडिया लगना शुरू हो जाएगा। क्योंकि मैं बताता रहता हूं, कृत्वा माने क्री, क्रय माने खरीदना, कृत्वा माने खरीद कर, अकृत्वा माने ना खरीद कर। तो वस्तूनि अक्रीता, वस्तुओं को बिना खरीदे, एव माने ही, सुराग्रहणानि आगतवंता अपने अपने घर को वापस आ गए। तदा कृष्णदेवरायस्य घोषणा काला समाप्तः, जब अब भैया उसने एक ऑफर निकाला होगा इतनी देर तक हर तक, यदा माने जब, कृष्णदेवरायस्य माने कृष्णदेवराय का, घोषणा कालम माने घोषणा काल, समाप्ता माने समाप्त हुआ, तदा तब, राजा तान आहूतवान, राजा ने तान माने उन सभी से, आहूतवान माने पूछा, तब राजा ने उन सभी से पूछा।
आहूत राजा, हाँ यहाँ यहाँ देखना, राजा तान आहूतवान माने बुलाकर, राजा ने उनको बुलाकर पृष्ठवान माने पूछा, और चा लगा हुआ तो बीच में और लगा दो। राजा ने उन्हें बुला बुलाया और पूछा, भो कहो सत्पुरुषा कहो सज्जनों, भो माने अरे, सत्पुरुषा माने सज्जनों, मुद्रा भी किम किम क्रीतवंता, मुद्राओं से किम किम माने क्या क्या, क्रीतवंता माने खरीदा, क्रय धातु से बनता है क्रीतवंता, तो मुद्रा भी किम किम क्रीतवंता, मुद्राओं से क्या क्या खरीदा। सर्वे मौनम धृतवान, धृतवान माने धारण कर लिया, मौनम माने मौन को, सर्वे माने सभी ने, सभी ने मौन को धारण कर लिया, मतलब कोई कुछ नहीं बोला। पुरोहिता साहसेन कथचितम अवदत, पुर, जो पुरोहित था, पुरोहित मतलब पंडित जी जो पूजा पाठ कराते हैं, जो पूजा पाठ वाले पंडित जी थे, क्योंकि वो राजा के ज्यादा नजदीक रहते हैं, तो पुरोहित जो था वो साहसेन माने साहस से, कदचित अवदत माने कुछ बोला। क्या बोला? देव, हे भगवान, राजा के सामने को हे राजा, ऐसे नहीं, हे भगवान, आपड़े भवता दर्शनम कथम स्यात्, बाजार में आपका दर्शन कैसे होगा। भवता माने आपका, दर्शनम माने दर्शन, कथम स्यात् कैसे होगा। अतः ना वयम किमपि केतुम सक्तवंता, इसलिए हम कुछ भी खरीद नहीं पाए। क्यों? क्योंकि बाजार में आपका दर्शन कैसे हो सकता है, इसलिए हम कुछ खरीद नहीं पाए। ए एवमेव अन्यपि सदैव उक्तवंता, यही सबने कहा। जब उसने सबसे पूछा तो सबने यही कहा कि सही बात है, जब आपने वहां पर दर्शन हो ही नहीं सकता है तो बताइए हम कैसे खरीद पाएंगे। नृप अंते तेनाली रामा प्रतिदृष्टवान, और तेनाली राम भी नहीं बोला, नृप माने राजा ने, अंते माने अंत में, तेनाली राम प्रतिदृष्टवान, तेनाली राम की प्रति माने तरफ, तेनाली राम की प्रति माने और, दृष्टवान माने देखा, तेनाली राम की ओर देखा। शाह औदत, उसने उससे कहा, शाह औदत माने उसने बोला, किसने? राजा के लिए उसने शब्द करेंगे नहीं, यानी तेनाली राम बोला। जब उन्होंने देखा कि हाँ भाई तुमने क्या किया, तो वह बोला, भगवान हे प्रभु, अहम तू प्रथम दिवसे एव, मैंने तो प्रथम दिन में ही, दिवसे माने दिन और सप्तमी लगी तुम्हें, तो मैंने, अहम माने मैं, तू माने भी, प्रथम दिवसे प्रथम दिन में, एव माने ही, प्रथम दिन में ही, सर्वाणी माने सभी, अभीष्ट वस्तूनि माने अपने मन की वस्तुओं को क्रीतवान माने खरीद लिया था। सब कह रहे हैं कि हम बताओ कैसे खरीदते, उसने कहा कि हमने तो पहले ही दिन में सब खरीद लिया था। राजा, देखो I hope आपको अगर नहीं दिखा उसके लिए माफी चाहेंगे, हालांकि मैं मैंने इतना कर रखा था, आपको सब दिखाई दिया होगा। यहां से देखो, सर्वाणी वस्तूनि क्रीतवंता, यहां देखो, हे भगवान, तेनालीराम कहता है हे भगवान, अहम तो प्रथम दिवसे एव सर्वाणि अभीष्ट वस्तूनि क्रीतवन क्रीतवान, मैंने तो पहले ही दिन सारी वस्तुएं खरीद ली थी। राजा राजा कहता है अस्य अयम अभिप्रायः, इससे तुम्हारा अभिप्राय यत त्वया मम दा, मम आदेशस्य अवहेलना कृता। इसका मतलब, इसका अभिप्राय, अस्य अयम अभिप्राय, इसका यह अभिप्राय। भाई राजा ने मना किया था कि बिना देखे ना करना, उसने कहा इसका मतलब है यत माने तुमने, यत माने तो त्वया माने तुम्हारे द्वारा, मम आदेशस्य मेरे आदेश की अवहेलना की गई है। जब तुम पहले दिन ही खरीद चुको, बाकी तो कोई नहीं खरीद पाया है। इति क्रोधेन पृष्ठवान, उसने क्रोधित होकर पूछा कि भाई तब तो फिर इसका मतलब तो इसका अभिप्राय यह है कि तुमने मेरे आदेश की अवहेलना की है, नहीं माना है। तेनालीराम विनम्रतया प्रतिवचनम अयच्छत, तेनालीराम विनम्रता पूर्वक बोला, प्रतिवचनम माने उसका जवाब, प्रतिवचन का मतलब तो उसका जवाब देना, जवाब दिया मया भव भवदाज्ञाया अवहेलना न करता। भव माने आपकी, मया माने मैंने, भव माने आपकी, भवद आज्ञाया माने आपकी आज्ञा की अवहेलना ना करता, नहीं की है। सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रासु अंकितम, अंकितम भवमुखम, भवमुखम यानी सर्वप्रथम मैंने स्वर्ण मुद्रा के में अंकित, अरे भाई मोहर जो पैसा था ना, रुपया था ना, मोहर थी, उसके पीछे राजा की फोटो बनी थी। उसने कहा मैंने सर्वप्रथम आपकी मुद्रा में अंकित, आप लिखा है सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा, सर से पहले स्वर्ण मुद्रा में अंकितम माने अंकित, भवमुखम माने आपके मुख को, दृष्टवान माने देखकर, दे दृष्टवान पश्यत देखा, दृष्टवान देखा और पश्यत मनसा प्रणम्य, और मैंने उसको प्रणाम किया। एवं माने उसके बाद वस्तूनि क्रीतवान, कहता है कि मैंने पीछे देखा फिर मैंने आपको प्रणाम किया, उसके बाद में वस्तूनि क्रीतवान माने फिर वस्तुएं मैंने खरीदी हैं। एतत् छ्वा राजा प्रसन्न, ये लिखा हुआ है एतदन श्रुत्वा, ये ये जो लिखा हुआ है ऐसे लिखा हुआ है एत छुत्वा, और इसका अगर विच्छेद करें तो लिखा हुआ है एत धन श्रुत्वा। एक व्यंजन संधि का नियम होता है प्यारे भैया, व्यंजन संधि के नियम से ये दोनों जुड़ गए हैं। ता ता के बाद अगर कभी आधा सीटी वाला सा आ जाए तो ता बदल जाता है, ये आधा सीटी तो ता बदल जाता है आधा चा में, और ये बदल जाता है आधा छा में। तो ऐसे कुछ नियम है, तो याद रखिएगा। एत श्रुत्वा माने इसको सुनकर राजा प्रसन्नो अभवत। मेरा मतलब ये है कि आप श्रुत्वा समझे तो आपको अर्थ समझ में, एतत् श्रुत्वा माने इसको सुनकर, एतत् धन श्रुत्वा इसको सुनकर राजा प्रसन्नो अभवत, राजा प्रसन्न हो जाता है, हो जा हो गया, क्योंकि अभवत लिखा हुआ है ना, हो गया। तेनाली रामा चा स्वबुद्धि कौशलेन, ते और तेनाली राम स्वबुद्धि कौशल मतलब अपनी बुद्धि के कौशल के बल पर पुनः नृपात सत्कारम प्राप्तवान, पुनः उसमें दोबारा नृप का सत्कारम माने सम्मान, प्राप्तवान माने प्राप्त किया। ठीक, अब आ जाओ प्रश्न करेंगे। कृष्ण देव राय का आसीत, बताओ मंत्री आप कहेंगे नहीं, पुरोहित नहीं, प्रजा नहीं, क्या था? राजा आसीत। तो बड़ी बड़ा सिंपल सी बात है। आगे प्रत्पुन्न प्रतुन प्रत्युत्पन्न मति मतितः कस्य आसीत, बताओ प्रत्युन्न प्रति उत्पन्न मति कौन था? मतलब हाजिर जवाब कहा जाए, बताओ हाजिर जवाब कौन था, बताइए। तो आप कहोगे सर जी हाजिर जवाब ते कृष्णदेव राय नहीं, तेनाली राम था, पुरोहित नहीं था, ना ही अधिकारी था, कौन था? तो आप कहोगे तेनाली रामा। कौन था? तेनाली राम था। आगे सुनो, फिर लिखा है अन्यदयुः इति पदस्य अर्थः। मैंने कहा था कि अन्य धन उदयुः बराबर अन्योदयुः, तो अन्योदयु का मतलब होता है दूसरे दिन। क्या होता है? दूसरे दिन। अब यहां पर देखो कौन सा है पदस्य अर्था। अद्य माने आज, स्व माने आने वाला कल, ध्यान से सुनना, आने वाला कल, ह्या माने तो आप कहोगे भैया बीता हुआ कल, ध्यान से सुनते जाना सभी के सभी, बीता हुआ कल। और अपर माने दूसरा, अस्मिन दिवसे माने दूसरे इसी दिन में, यानी ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अन्योदयु माने क्या होता है, ये देखो मिलकर बनाओ, अन्य धन उदयु बराबर अन्यदयु बराबर, यहाँ पर गुण संधि है, दिमाग लगाओगे सब समझ में आएगा। भाई आ के बाद उ मिला तो ए हो गया, तो गुण संधि है यहाँ पर, इसका मतलब होता है दूसरे दिन। तो अपर मतलब दूसरा जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी मतलब उसी के समकक्ष कोई दूसरा जिलाधिकारी। जिस जिले में वर्कलोड ज्यादा होता है वहां पर दो प्रकार के अधिकारी होते हैं या उसकी मदद करने के लिए आ जाते हैं, तो क्या सही होगा? डी नंबर सही हो जाएगा। ठीक है, फिर चौथे नंबर देखो, चौथा नंबर लिखा आपणे भवता दर्शनम कथम स्यात् इति शंकाः प्रथमतया केन उत्पत्तितः। देखो कहता है कि आपणे भवता दर्शनम कथम स्यात्, बताइए बाजार में आपका दर्शन कैसे करता। इति शंका है, यह शंका प्रथमतया सबसे पहले केन उत्थापिता, किसने उठाई। तो जब राजा ने पूछा तो सबसे पहले कौन बोला था? तेनाली राम बोला था, कृष्णदेव बोला था, अधिकारी बोला था कि पुरोहित बोला था? तो लिखा था पुरोहित साहसेन, साहस करके सर्वप्रथम इसी ने तो ये मुद्दा उठाया था कि बाजार में बताओ आपका दर्शन कैसे करते, इसीलिए भैया हम तो कुछ खरीद ही नहीं पाए हैं। किसने किया था? तो आप कहोगे पुरोहित ने किया था। दिमाग लगाते रहना कि आपड़े माने बाजार में, भवता माने आपका, दर्शनम माने दर्शन, कथम स्यात् कैसे करें या कैसे हम लोग करते। इति शंका, ऐसी शंका प्रथमतया माने प्रथम बार, केन उत्थापिता किसने उठाई, तो किसने उठाई थी? तो आप कहोगे पुरोहितेन माने पुरोहित ने। आगे आ जाओ, राजा अधिकारी भी कति मुद्रा प्रदत्ता, राजा ने अधिकारियों को कितने रुपए दिए थे?
एक शतम माने एक सौ, पंच देखो लिखा है पंच शतम, शतम माने सौ, पंच माने पांच, तो पांच सौ रुपए दिए थे नहीं, पंचाशत माने पचास रुपया दिए थे। और पंच पंचाशत माने पचपन, तो पचपन रुपए भी नहीं दिए थे। कितने दिए थे? आप कहोगे पंचाशत माने पचास रुपया दिए थे। ये लिखे हैं पचपन, ये लिखे हैं पाँच सौ, ये लिखे हैं सौ, तो कितने दिए थे? तो आप कहोगे पचास, तो यही वाला सही हो जाएगा। ठीक है, आगे आ जाओ। लिखा एत, देखो लिखा हुआ है एत च छुत्वा, एतत् छुत्वा ऐसे लिखा हुआ है। ठीक, कह रहा है कि संधि पद में बताओ इसमें कौन सा इसका संधि पद है। तो मैं कहता हूं कि ये होता है एतत् धन श्रुत्वा, ऐसे होता है। ठीक, तो अब इसमें व्यंजन संधि का उदाहरण लगता है कि अगर कभी भी ता के बाद में आधा सीटी और जो जो स्रा है ना, ये ये आधा सीटी वाला सा ही है, तो जब आ जाता है तो इसको कायम बदल दोगे आधा चा में, इसको बदल दोगे आधा छा में, छोटा हो की मात्रा लगी तो लगा देंगे, तो छोटा हो की मात्रा लगा दो तो ये और ये जाएगा हट, तो क्या बचेगा एत च छुत्वा, तो बस यही क्या होगा, यही हो जाएगा सही। समझ रहे हो कि नहीं, ये एक्यूरेट है, तो क्या हो जाएगा, यही सही है। देखो देखो इसमें लिखा है एतद स्पृष्टवा नहीं, एतद नहीं, एतद नहीं, यही हो जाएगा। चूंकि और इसमें संधि कौन सी पूछे तो कह देना भैया इसमें कौन सी है, आप कह दो कि इसमें व्यंजन संधि होगी। इस शब्द में कौन सी संधि है, आप कहेंगे इसमें व्यंजन संधि है। आज का सबसे लास्ट जो प्रश्न है वो क्या है, ध्यान से देखिएगा। वस्तुम क्रयणात्, वस्तु को खरीदने के, के पूर्व माने पहले, कस्य दर्शनम अनिवार्यम आसीत, किसका दर्शन अनिवार्य था? तेनालीराम का, राज्ञा कृष्णदेव राय, पुरोहित का, अधिकारी का, सब गलत है। किसका अनिवार्य था? राजा का। और राजा का नाम क्या था? तो कृष्णदेव राय नाम था। I hope आपको ये टॉपिक जो है वो समझ में आया होगा। मैं ऐसा प्रयास करता हूं कि आप इसको पढ़ते पढ़ते किसी अन्य टॉपिक पढ़ने के भी काबिल बन सकें, इस प्रकार से मैं आपको पढ़ाता रहता हूं। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को ये बात समझ में आएगी, आप इसका आनंद लेंगे, आप इसको समझेंगे। तो इसी के साथ में आज की इस क्लास को समाप्त करेंगे इसी विश्वास के साथ में, और आप सभी के सभी हमको सपोर्ट करेंगे ऐसा हम मान के चलते हैं, क्योंकि ये सब आपके ही हाथ में है। जितने भी लोग देखो प्लीज और प्लीज इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो चैनल को। आप हमको सपोर्ट करेंगे, हम आपको सपोर्ट करेंगे। आपने देखा है कि कंटेंट पर बराबर हम लोगों ने काम किया है, हमने बराबर उसकी क्वालिटी को इन्हेंस किया है। जो तरीके हम पहले अपना रहे थे कहीं ना कहीं हमने तरीकों में भी सुधार किया है। तो ये सब आपके सपोर्ट से ही तो हो पाता है। आप जितना हमारा सपोर्ट करेंगे हम अपनी एंड से उतनी ही चीज़ें बेहतर करने की कोशिश करेंगे। तो सभी से ये हमारी गुजारिश है तहे दिल से कि आप सभी हमारा सपोर्ट करें। आपके सपोर्ट के बगैर ये सारी की सारी चीज़ें कंडक्ट नहीं की जा सकती हैं, और आप अगर सपोर्ट करेंगे तो हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि हम आपके सामने बहुत ही बेहतर चीज़ें रखेंगे जो हो सकता है आपने अभी तक ना देखी हो, और एक बहुत ही बेहतर से बेहतर प्रयास करेंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ में आज मैं आपसे विदा लेता हूँ। अगली क्लास में आप आपके साथ में मिलेंगे इन्हीं किसी कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।